हाय स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कक्षा आठ इतिहास पाठ नंबर आठ, Haryana Board की किताब है आपकी हमारा भारत तीन। इसके जो है आज हम महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर करने वाले हैं इस वीडियो में। पाठ का नाम है कंपनी की शोषणकारी नीतियाँ व उनका विरोध। चलो शुरू करते हैं। और हाँ, एक काम की जानकारी आपको वीडियो के स्टार्टिंग में बता देता हूँ। आपको कंप्लीट बुक का सॉल्यूशन, जिसके अंदर आपको नोट्स, अभ्यास के प्रश्न उत्तर, महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर, एमसीक्यूज, ये सारी चीज़ें लिखी हुई भी मिलेंगी वेबसाइट के ऊपर, और साथ में आपको हर एक चीज़ की वीडियो भी मिल जाएगी। तो दोनों लिंक जो है वेबसाइट का भी और जो है प्लेलिस्ट का लिंक, दोनों लिंक डिस्क्रिप्शन में है और साथ में कमेंट के अंदर भी आपको मिल जाएंगे। पहली कमेंट देखना, वहाँ पे मिल जाएंगे। चलो अब शुरू करते हैं प्रश्न उत्तरों को। पहला प्रश्न है, कंपनी राज में अकाल के कारण जाने, या फिर आपसे पूछेंगे कंपनी राज में अकाल के क्या कारण थे, तो ऐसे भी आपसे पूछ सकते हैं। तो कंपनी राज में अकाल के निम्नलिखित कारण थे। और जैसे मैंने क्वेश्चंस के अंदर ये पॉइंट बना बना के लिख रखे हैं ना, आपको भी सेम जो है पॉइंट बना के ही लिखने हैं जिन क्वेश्चंस के उत्तरों में मैंने पॉइंट बना रखे हैं। अब पता कैसे लगेगा, देखो यहाँ पे कारण पूछा, ज़्यादातर जो प्रश्न उत्तर होते हैं जिनमें कारण पूछे जाते हैं उनमें पॉइंट बना के लिखा करो, क्योंकि भाई पॉइंट बनाओगे नंबर आसानी से आता है और ज़्यादा नहीं लिखना पड़ता। नहीं तो आप भरते रहो पैरा, एक पेज भर दो, आधा पेज भर दो, तब जाके नंबर देंगे। इसमें थोड़ा सा लिखो नंबर मिल जाता है मस्त वाले। तो ये सीन होता है। अब आपकी इच्छा है आप कैसे करना चाहते हो, बाकी नंबर इसमें ज़्यादा बढ़िया आते हैं आपके, कम मेहनत और नंबर ज़्यादा। चलो अब यहाँ पे पाँच पॉइंट है। अगर ये क्वेश्चन आता है पाँच नंबर में तो पाँच पॉइंट लिखने हैं। पॉइंटों का एक सीन ध्यान रखना है, आप अगर पाँच नंबर में आता है तो पाँच पॉइंट से लेके छः पॉइंट के बीच में लिखने हैं। और अगर ये जो आता है आपका तीन नंबर में तो आपको चार पॉइंट या तीन पॉइंट, जो अगर चार याद नहीं आ रहे तीन पॉइंट है, तीन पॉइंट ही लिख दो, सही लिखने हैं लेकिन वो ठीक है। अगर दो नंबर में आता है तो दो पॉइंट या तीन पॉइंट लिखने हैं, उससे ज़्यादा नहीं लिखने हैं, फालतू पेज भरने की जरूरत नहीं रहनी चाहिए। चलो अब देखते हैं कंपनी राज में अकाल के कारण क्या थे। कंपनी का राज चल रहा था पूरे देश के अंदर, तो उस समय देश में अकाल आ गया। अकाल क्या होता है, एक ऐसी स्थिति जब देश गरीबी में आ जाता है, लोगों के पास खाने तक को कुछ नहीं होता, तो उसको अकाल कहते हैं। तो उसका कारण क्या था, कंपनी राज में सभी हस्तशिल्प उद्योगों का पतन हो गया। हस्तशिल्प उद्योग जो हाथों से लोग छोटे छोटे सामान बना बनाकर बाजार में बेचा करते थे, वो सारे काम धंधे बंद करवा दिए अंग्रेजों ने, क्योंकि इंग्लैंड से सामान आता था और उसकी वजह से जो है पतन हो गया, जिसके कारण बहुत सारे लोगों का रोजगार छिन गया। मामला ये था कि इंग्लैंड से जो सामान आता था वो बन के आता था, और वो सामान इन लोगों के हस्तशिल्प जो सामान बनाते थे हाथों से जो लोग, उनसे सस्ता बेच देते थे अंग्रेज, क्योंकि वो तो मशीनों में बन रहा है, मेहनत नहीं लग रही उनकी, तो उस चक्कर में वो सस्ता बेच देते थे, जिसके चलते ये लोगों को घाटा होने लगा, ये सस्ता बेच नहीं सकते थे, तो उस चक्कर में धीरे धीरे बंद होते चले गए। कंपनी राज के कारण भारत में औद्योगिक क्रांति नहीं आ पाई। भारत में फैक्ट्रियां लगी ही नहीं कभी, जिसकी वजह से भारत में सामान बने, वो लोग अपना सामान बनाते और भारत में बेचते, जिसकी वजह से औद्योगिक क्रांति भारत में नहीं आ पाई।
कंपनी राज में बहुत सारी शोषणकारी नीतियाँ लोगों पर लागू की गई थी, जिनका आपने चैप्टर के अंदर पढ़ा भी है। भारत से धर्म धर्म नहीं है, धन है, ठीक है ना, पिछले अपडेट नहीं करा मैंने, कर दूँ इसको। भारत से धन जो है लगातार इंग्लैंड जाता रहा और इस धन निकास, यहाँ पे भी निकास आएगा, धन निकास के कारण भारत में अकाल की स्थिति उत्पन्न हो गई। यानी कि जो पैसा था वो धीरे धीरे अब जो सामान बेच रहा है पैसा तो उसी को मिलेगा ना, तो अंग्रेज बेच रहे थे सामान को और पैसा सारा उनके पास जा रहा था। धीरे धीरे करते हुए भारत में पैसे की कमी होने लगी और कंगाली आ गई थी। कंपनी राज में भारत में, कंपनी राज में भारत में अपनाई गई भू राजस्व नीतियां कृषकों के लिए विनाशकारी सिद्ध हुई। कुछ जो है भू राजस्व नीतियां कर लेने के लिए जमीन के ऊपर जो है कुछ नीतियां लागू करी थी और जो कि इतनी बेकार थी जिसकी वजह से लोगों का शोषण होने लगा था, तो उसकी वजह से भी जो है अकाल पड़ गए थे। अगला प्रश्न है, भारतीय शिल्पकारों एवं कारीगरों के अंग्रेजों से प्रतिरोध के मुख्य कारणों का वर्णन कीजिए। अब प्रतिरोध के निम्नलिखित कारण थे। जो शिल्पकार थे, शिल्पकार समझते हो ना, जो कलाएं वगैरह, जो सामान वगैरह बनाते, कारीगर वगैरह जो चीज़ें बनाते हैं, तो उसको वो लोग परेशान थे, उन्होंने विद्रोह करा था। उसका कारण क्या था? अंग्रेजों की शोषणकारी व्यापारिक नीतियों से लोग परेशान आ चुके थे। उनका मानना क्या था, अंग्रेज क्या कर रहे थे पता है, इन्होंने ये करा था कि जो भारत से जो भी बंदा सामान भेजेगा, अगर वो भारत का है, अंग्रेज है तो उसको कर नहीं देना, भारत वाला है कर देना है, और ऊपर से जो है उसको बेचने के लिए उसको सामान की एक कर लगाए लगेगा तो भाई सामान महंगा हो जाएगा, तो महंगा होने की वजह से वो बिकता नहीं था। तो मतलब कुल मिला के वो ये चाह रहे थे कि भारत वाले लोग सामान ना बेचे, अंग्रेज बेचे सारे सामान को। तो उस चक्कर में जो है उनकी जो ऐसी खतरनाक व्यापारिक नीतियाँ थी उससे लोग तंग आ चुके थे। सत्रह सौ उनहत्तर में कंपनी ने बंगाल में कच्चे रेशम की पैदावार को बढ़ावा दिया। अब कच्चा रेशम पैदा तो करवा दिया इन्होंने, लेकिन उन्होंने यहाँ पे सामान परंतु सिल्क से तैयार माल पर प्रतिबंध लगा दिया कि यहाँ पे तुम सिल्क से सामान नहीं बना सकते, इलीगल है वो। तो उसके चलते हुआ क्या, सारा कच्चा रेशम इंग्लैंड चला गया और वहाँ से सामान बन के भारत आया और सारा मुनाफा फायदा कंपनी को हो गया। उगाया किसने? किसानों ने। भाई मर गए वो बेफालतू में, घाटे में सस्ते में खरीद खरीद के ले गए, और अगर महंगा बोले तो भाई महंगा देना नहीं इनको, और सामान बनाने दे नहीं रहे, मजबूरी में बेचना पड़ा लोगों को, बहुत दिक्कतें थी। अगला जो पॉइंट है वो है कंपनी के विभेदकारी कानूनों के से भारतीय हस्तकलाएं नष्ट हो गई और इसका स्थान ब्रिटिश सामग्री ने ले लिया, जो कि हमने पिछले क्वेश्चन में पढ़ी थी ये चीज़। लोगों के पास बिना व्यवसाय के धन की कमी होने लगी, भाई काम ही नहीं करेंगे तो अब खाली घूमेंगे तो पैसा कहाँ से आएगा, और भूखे मरने की नौबत आ गई थी। चलो अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। स्थायी बंदोबस्त के गुण और दोषों का वर्णन कीजिए। हमको यहाँ पे बताना है कि स्थायी बंदोबस्त कैसे बढ़िया था और कैसे बेकार था। अब बढ़िया किसके लिए था? अंग्रेजों के लिए, और बेकार था भारत वालों के लिए। तो ऐसे आपको कंपैरिजन भी करना पड़ेगा। स्थायी बंदोबस्त से कंपनी को बहुत फायदा हुआ। अब यहाँ पे स्थायी बंदोबस्त के कारण किसान कर्जे में डूब गए।
कंपनी को निश्चित तारीख पर एक अच्छी धनराशि प्राप्त होती थी। कंपनी को धन निश्चित तारीख तक देना ही पड़ता था और जो कि नहीं होता था तो लोगों से उनकी ज़मीन छीन जाती थी। कंपनी का ज़मीन पर नियंत्रण बढ़ता जा रहा था क्योंकि लोगों के पास कर था नहीं और उसकी वजह से जो है वो ज़मीन हथिया रहे थे। कर समय पर ना चुका पाने के कारण गैर हाजिर जमींदार वर्ग उत्पन्न हुआ, यानी कि वो लोग उत्पन्न हो गए, वो लोग बाजार में उतर के सामने आए जिनके पास पहले बड़े बड़े जमींदार थे, उनके पास ज़मीन नहीं रही। और क्यों नहीं रही? क्योंकि कंपनी को कर नहीं दिया उन लोगों ने भाई, ठीक है। तो वो भी दिक्कतें थी, लोगों से ज़मीन हथिया ली बेसिकली अंग्रेजों ने। अगला प्रश्न है, स्थायी बंदोबस्त क्या था, इसे कब, कहाँ और किसने लागू किया? तो वो हमको यहाँ पे बताना है, बहुत ज़्यादा काम के प्रश्न है ये। तो चलो देखते हैं कब कहाँ, पहले तो हमें जानना पड़ेगा ना क्या था, कब कहाँ, किसने लागू किया। पूरी कहानी लाइन वाइज समझते हैं। सत्रह सौ छियासी की बात है, सत्रह सौ छियासी में इंग्लैंड का एक जमींदार लॉर्ड कार्नवालिस भारत में कंपनी का गवर्नर जनरल बनकर आया। वो जमींदार था, लेकिन देखो उसने कंपनी की आय निश्चित करने के लिए, क्योंकि भाई सबको पैसा खुद ही चाहिए ना, दूसरे को कौन दे के खुश है, तो उसने उसको लगा कंपनी को पैसा फिक्स कर देते हैं। उसने सत्रह सौ नब्बे में दस वर्षीय एक बंदोबस्त लागू किया और बंदोबस्त लागू करके जो है जमींदारों को भूमि का स्वामी स्वीकार किया, यानी कि उसने माना कि जिस जो जो खेती कर रहा है ज़मीन पे वो उनकी ही ज़मीन है। इसके अंतर्गत कर की मात्रा बहुत अधिक थी, उन्होंने कर, बोला कि तुमको कर देना पड़ेगा सभी लोगों को। जमींदारों को एक निश्चित तारीख तक एक तयशुदा भू राजस्व जमा करवाना होता था, जिसे सूर्यास्त का नियम कहते थे। ये एक टाइम होता था और अगर उस टाइम तक वो कर नहीं दे पाते थे और ना दे पाने पर जमींदारी उससे छीन ली जाती थी। सत्रह सौ तिरानवे में इस बंदोबस्त को स्थायी बंदोबस्त घोषित कर दिया कि ये स्थायी बंदोबस्त, स्थायी मतलब पक्का कि यही बंदोबस्त अब से यहाँ पे लागू किया जाएगा, पक्का पक्का। इसे बंगाल, बिहार, उड़ीसा, बनारस व उत्तरी मद्रास के कुछ भागों, जिलों अर्थात ब्रिटिश भारत के उन्नीस फीसदी भाग पर लागू किया गया। जमींदार को भूमि का स्वामी मान लिया। भूमि कर में नौ बटे दस हिस्सा कंपनी का और एक बटा दस हिस्सा जमींदार का रखा गया। अब आप नहीं समझ में आया ना भाई, मतलब ये तो क्वेश्चन है, चलो ठीक है हम रट लेंगे, याद कर लेंगे, कहानी आसान सी है। देखो आप, अगर आपके पास में दस रुपये, ठीक है, और अगर आपसे बोला जाए कि भाई तुम्हें सरकार को नौ रुपये टैक्स में देने हैं और तुम रख सकते हो एक रुपया, ठीक है। अब तुम मान लो कोई मजदूरी कर रहे हो, आज के टाइम पे वही चलता है भाई। अगर तुम्हारी तनख्वाह हो गई पाँच सौ रुपये, ठीक है, कितनी हो गई पाँच सौ रुपये, तो उसमें से तुम सरकार को कितना दोगे, नौ नब्बे परसेंट है ना, दस परसेंट रखना पड़ेगा, मतलब अपना निकाल लो यार, सीधी बात है। पचास रुपये तुम्हारे बच गए और बाकी के साढ़े चार सौ रुपये कंपनी के बच गए। भाई ये देखो काम कौन कर रहा है, तुम कर रहे हो, तुम्हें कितने मिले पचास रुपये, कंपनी क्या कर रही है, कुछ नहीं कर रही, उसको मिल रहे साढ़े चार सौ रुपये। और यही हुआ था एग्जैक्टली इस बंदोबस्त के तहत, किसान काम कर रहे थे, उनके पास पैसा नहीं है और जो कंपनी कुछ नहीं कर रही उनके लिए, वो पैसा लेके भाग रही थी उनका। अब इसके चलते लोग परेशान हुए, बाद में बवाल भी मचाए। इसको जो है बंगाल और उसके आसपास के इलाकों में लागू किया गया था, क्योंकि शुरुआती दौर की बात है ना, तो उस टाइम पे जो है इंग्लैंड जो अंग्रेजों का जो बोल सकते हो ताकतें थी वहीं पे थी ज़्यादातर, वहाँ पे कब्जा कर रखा था उन्होंने, तो ज़बरदस्ती लोगों से करवाया, ज़मीन हथियाई बहुत सारी, ऐसे चलता रहा इनका, ठीक है। चलो ये था पूरा मामला इनका। अब एक और व्यवस्था लागू करी गई थी रैयतवाड़ी, उसको भी जानते हैं। प्रश्न है रैयतवाड़ी व्यवस्था क्या थी, इसे कब, कहाँ और किसने लागू किया? तो रैयतवाड़ी व्यवस्था देखो यहाँ पे सारी तारीखें मिल जाएंगी। इसको कब लागू किया, 1820 में आया ये मामला सारा, ठीक है। तो ऐसे सारा कुछ लिख रखा है, कहाँ पर लागू किया गया पूछ सकते हैं, तो ऐसे बम्बई, असम ये ये लिखे हुए हैं। किसने लागू करा, तो ये जो है सर थॉमस मुनरो ने लागू किया। क्या थी वो भी आपको यहीं कहीं मिल जाएगा बीच में, है ना। तो ऐसे मिक्स करके कहानी टाइप में बना रखे प्रश्न उत्तर, ताकि आपको याद भी रहे और आप उत्तर भी आराम से जो है इसके बेस पे अगर आपसे पूछे कि रैयतवाड़ी व्यवस्था कब लागू की गई, एक नंबर में दे दे आपसे क्वेश्चन, या कहाँ लागू की गई, किसने लागू करी, तो आपको जो है इस हिसाब से आपको इसको प्रिपेयर करना है, अच्छे से प्रिपेयर करना है इस उत्तर को, ठीक है। चलो अब उत्तर देखते हैं। 1820 में सर थॉमस मुनरो ने मद्रास प्रेजिडेंसी में भूमि कर की जो व्यवस्था लागू की उसे रैयतवाड़ी व्यवस्था कहा जाता है। रैयत का मतलब होता है किसान, किसानवाड़ी व्यवस्था। इसे रैयतवाड़ी व्यवस्था इसीलिए कहा जाता है क्योंकि इस व्यवस्था में समझौता सीधे रैयत यानी किसानों के साथ किया गया, ना कि जमींदारों के साथ। दक्षिण भारत में वैसे भी बड़ी बड़ी भूमियों वाले जमींदार थे नहीं, मतलब ऐसा होता है जमींदार किसको बोलते हैं, जिसके पास मान लो बहुत सारी जमीन है। नॉर्मल किसान है जिसके पास एक से पाँच एकड़ तक ज़मीन है मान लो, और ज़मींदार है जिसके पास अस्सी एकड़, सौ एकड़, दो सौ एकड़ ऐसी ज़मीन है। तो वहाँ पे उस हिस्से में ऐसे लोग नहीं थे जिनके पास बहुत बड़ी बड़ी जागीरें पड़ी हुई थी। वहाँ पे ऐसे थे, किसी के पास एक किला, किसी के पास दो किले, आधा किला, तीन किले, ऐसे चल रहा था। तो इतने में उनको एक ऐसी व्यवस्था चाहिए थी जिससे उन लोगों से भी पैसा वसूल किया जा सके, तो उन्होंने लागू करी थी उस समय रैयतवाड़ी व्यवस्था, ठीक है। एक समझौता किया गया किसानों के साथ में, दक्षिण हो गया। इस व्यवस्था के अंतर्गत भू राजस्व 45 से 55 फीसदी तक की मात्रा निश्चित की गई। भूमि कर ना दे सकने वाले किसान को की भूमि को नीलाम किया जा सकता था। इस व्यवस्था को मद्रास के बाद बम्बई, असम, सिंध, कुर्ग, बरार, अंडमान निकोबार इत्यादि ब्रिटिश भारत के लगभग इक्यावन फीसदी भाग पर लागू किया गया। अब ये वाला मामला थोड़ा सा अच्छा था उस वाले मामले से, उसमें तो भाई अगर तुम्हारी तनख्वाह कितनी है पाँच सौ रुपये, पचास रुपये तुम्हारी जेब में आ रहे थे, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं था। यहाँ पे थोड़ी सी राहत थी। यहाँ पे लगभग मान लो ढाई सौ रुपये सरकार लेके जा रही थी और ढाई सौ रुपये तुम्हारी जेब में आ रहे थे। फिर भी लोगों का काम चल रहा था, लेकिन ये भी बहुत ज़्यादा था यार उस टाइम के हिसाब से, नॉर्मल किसानों के हिसाब से उनका खर्चा भी था। अब देखो इस पाँच सौ रुपये में तुमको खर्चा भी तो करना है, खेती करनी है भाई, बीज उगाना, खर्चा बहुत सारे होते हैं, मेहनत करनी है, उसके बदले तुमको ढाई सौ मिलेंगे। और यहाँ पे तो ढाई सौ सरकार मजे में ले गई, और पिछले वाले में तो भाई बवाल मचा रखा था ना। तो ये व्यवस्था इसीलिए इन्होंने ज़्यादा हिस्से पर लागू करी। वो पहले वाली तो सिर्फ उन्नीस फीसदी भाग पर थी और ये लगभग पचास इक्यावन फीसदी भाग पर लागू करी गई, आधे हिस्से पर लागू कर दी इन्होंने, क्योंकि इनको लगा कि भाई ढाई सौ रुपये बहुत है अपने, चलो ये किसान भी थोड़ा सा जिंदा बच जाएंगे, आगे आता रहेगा लंबे टाइम तक पैसा, है ना।
अब एक और व्यवस्था लागू करी गई थी, महालवाड़ी व्यवस्था। ये क्या थी, इसे कहाँ कहाँ पर लागू किया गया था? भारत में यह व्यवस्था संयुक्त प्रांत के कुछ भाग, मध्य प्रांत और पंजाब में, यानी कि ब्रिटिश भारत के तीस फ़ीसदी भाग पर लागू की गई। महालवाड़ी व्यवस्था महाल यानी कि संपूर्ण गाँव के साथ सामूहिक रूप से की जाती थी, यानी कि यहाँ पे एक दड़ा हो जाता था, यानी कि एक ठेका कर लेते थे कि भाई पूरे गाँव को तुमको जो है इतने रुपए देने हैं हमको, फिक्स है, तुम चाहे खेती में कुछ करो ना करो तुम्हारी सरदर्दी वो तुम्हें हमें फिक्स, एक पूरे गाँव के साथ समझौता होता था वो। ऐसा एक एक व्यक्ति के साथ कागज नहीं करते थे, सम, समझौता नहीं करते, वो पूरे गाँव के साथ करते थे इकट्ठा होके। इसे गाँव के अनुसार व्यवस्था भी कहा जाता था। इस प्रणाली में कंपनी ने जमींदार या किसान से समझौता नहीं किया, बल्कि गाँव के से पूरे गाँव से समूचे रूप से सामूहिक रूप से समझौता किया। इस व्यवस्था में सारा गाँव अथवा उसके प्रतिनिधि उस महाल अथवा गाँव के लिए निश्चित किए गए भूमि कर को अदा करने के लिए जिम्मेदार होते थे। यानी कि जैसे सरपंच हो गया या फिर ऐसे व्यक्ति जो पूरे गाँव का जिम्मेदारी लेता है तो वो उसको पे करेगा उन अंग्रेजी कंपनियों को, कंपनी को मतलब। बाहर गाँव की ओर से मुखिया या फिर नंबरदार समझौते पर हस्ताक्षर करते थे। इस व्यवस्था की शुरुआत में उपज का दो बटे तीन भाग भूमि कर के रूप में निश्चित किया गया, यद्यपि बाद में इसे घटाकर एक बटा दो निश्चित कर दिया गया। भूमि का स्वामी पूरे गाँव को माना गया और भारत में यह व्यवस्था संयुक्त प्रांत के कुछ भाग, यानी कि भाई अपना जो एरिया ना हरियाणा, पंजाब और इधर के क्षेत्र में इसको लागू किया गया था, अर्थात ये तीस फीसदी भाग पर टोटल लागू करी गई थी। अब इससे समझते हैं ये व्यवस्था कैसी थी हमारी, ठीक है। वही सेम एग्जाम्पल लेते हैं पाँच सौ रुपये का, ठीक है। पाँच सौ रुपये के अंदर से अब हम इसके कितने करेंगे, हम इसको जो है पाँच हिस्से कर लेते हैं, ठीक है, सौ सौ के, ठीक है। अब यहाँ पे बेसिकली यार सीधी बात है, दो बटे तीन कर दो गुना दो बटे तीन, मतलब कि तीन एक कम तीन, और कितना बच गया भाई, अरे कितना बच गया यार, घूम गया हमारा मामला, दो बच गए ना, तीन छः अठारह और दो तीन छः अठारह, मतलब यही कोई एक सौ छियासठ रुपये यार, एक सौ छियासठ रुपये जो है अब यहाँ पे मिलेंगे। अब दो बटे तीन इसी का जो है दुगना, मतलब कि दो तीन सौ कुछ रुपये सरकार, मतलब जो किसान है ना उसको तो इतना सा ही मिलेगा भाई, चिंदी सा मिल रहा था उसको भी, वहाँ पिछले वाले में ज़्यादा मिल रहा था, इसमें ठीक ठाक था बस। लेकिन बाद में क्या करा, बाद में इन्होंने आधा कर दिया, मतलब आधे का मतलब समझते हो ना, आधा यार ढाई सौ ढाई सौ कर दिया, वो पिछले वाली व्यवस्था के बराबर ही कर कर दिया। पहले इन्होंने बहुत ज़्यादा कर दिया था स्थायी बंदोबस्त की तरह, तो पंगा हो गया था, ठीक है। तो ये थी यहाँ पे व्यवस्थाएं। अब हम आगे जो पर्सन आ रहा है वो हमारे पास में है ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ किसानों के विद्रोह के क्या कारण थे। अब इसमें जो है पॉइंट भी बना सकते हैं हम अगर चाहें तो, आपकी इच्छा है, अगर आप पॉइंट बनाना चाहे पॉइंट बना सकते हैं, और पॉइंट बनाओगे तो अच्छे से नंबर भी मिलते हैं। अब वो डिपेंड करता है भाई, मेरे को ऐसा लगा कि दो नंबर तक में आएगा तो क्या ही पॉइंट बनाने, ऐसे ही टेप देते हैं। चलो, ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अपनी आय <clears throat> अपनी आय में वृद्धि के लिए मालगुजारी संबंधी सुधारों ने भारत के ग्रामीण समाज को बुनियादी तौर पर प्रभावित और परिवर्तित कर दिया। इस कर की उगाही के लिए, उगाही क्या होता है? इकट्ठा करना, ठीक है। पहले आप अपनी दादी से या पहले के जो बुजुर्ग है ना, उनसे पूछ के देखना कि उगाही क्या होती है, वो बताएंगे आपको कि सरकार जो है, सरकार को पैसे देने पड़ते थे, ज़मीन थी हमारे पास में, तो उसके लिए तो उसको उगाही कहा जाता था। तो उस उगाही के लिए किसानों पर विभिन्न प्रकार के अत्याचार किए, जिससे भारत के अलग अलग हिस्से में किसानों ने विद्रोह कर दिया। भाई मतलब तुम ये देखो, तुम अगर खर्चा कर रहे हो पाँच सौ रुपये में से, मान लो अगर आज के टाइम की भी बात करें ना, नॉर्मली अगर देखा जाए तो पाँच सौ रुपये की अगर तुमने फसल उत्पादन कराया तो उसमें से सौ रुपया तुम्हारा खर्चा आ गया। और उस टाइम पे ऐसी ऐसी व्यवस्थाएं लागू करी जिसमें तुमको पचास रुपये मिल रहे हैं सौ रुपया खर्चा करने के बाद में, तो मतलब माइनस पचास, ठीक है, <laughs> माइनस पचास मिल रहा है तुमको। तो अगर ऐसे ऐसे केस चलेंगे तो भाई कौन ही चाहेगा कि हम खेती करें। छोड़ दी लोगों ने खेती करनी। कई जगहों पे जो है सौ सौ डेढ़ सौ डेढ़ सौ मिले, डेढ़ सौ रुपये कर दिया, चलो पचास रुपये बच रहे, पचास में गुजारा नहीं हो रहा फिर उनका, तो वो दिक्कतें थी। और उसके चलते कर्जे में डूबे किसान और तंग आके उन्होंने विद्रोह करे थे। उनकी शोषणकारी नीतियां थी बहुत बेकार। अपने आधुनिक संसाधनों से अंग्रेज इस विद्रोह को दबाने में तो सफल रहे, लेकिन बाद में पता ही है फिर मतलब किस्मत बढ़िया थी, अंग्रेज अंग्रेजों ने पीट पाट के लोगों को पेल दिया, लेकिन यार विद्रोह तो उनके दिल में दबा हुआ था। बाद में भड़का वो जो कि है ना अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में आया था वो सारा विद्रोह फूट फूट के, फिर मजे आए थे लोगों को कि पिट रहे अब अंग्रेज, आह अब आई ना नानी याद इनको। चलो कोई ना, ये था आपका एक अभ्यास, ये महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर इस चैप्टर से। I hope आप कर लोगे, आसान से प्रश्न है। इनमें जो है ना ये प्रश्न आप अच्छे से पढ़ना है, ये बंदोबस्त वाले हैं ना, ये आ सकते हैं एग्जाम में, ठीक है। इसमें से छोटे क्वेश्चन भी आ सकते हैं, तो आपसे खाली पूछेंगे महालवाड़ी व्यवस्था क्या थी। अब आपको वो महालवाड़ी बतानी है तो आपको पता होना चाहिए महालवाड़ी व्यवस्था यहाँ से शुरू हो रही है। महालवाड़ी व्यवस्था महाल अथवा गाँव से इनमें समझौता किया जाता था, निश्चित किए गए कर को गांव की ओर से मुखिया हस्ताक्षर होते थे और उपज का दो भाग निश्चित करने पर यहाँ तक का आपको लिखना पड़ेगा। तो ऐसे जो है मैंने क्वेश्चन इस हिसाब से बना रखे हैं कि सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी, कब कहाँ क्या किसने कौन है, सारा कुछ आपको इसे एक छोटे से उत्तर में मिल जाएगा। तो इजीली आप याद कर लेना इनको, ठीक है। बहुत आसान है, मुश्किल नहीं है ये चीज़, और एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़ें, तो ये अच्छे से याद करने हैं। I hope आप कर लोगे। चलो वीडियो ख़त्म करते हैं। मैं कवर करने वाला हूँ क्लास वन से लेकर ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट की video Hindi medium English medium दोनों में होने वाली है। और Haryana Board के लिए जो है पेपर सॉल्यूशन और पेपर्स की पीडीएफ वगैरह बहुत सारी चीज़ें आपको प्रोवाइड करा दी जाएंगी टाइम से जब एग्जाम आएंगे आपके आसपास। तो सब्सक्राइब कर लेना यार, तुम सब्सक्राइब बिल्कुल नहीं करते। मैं इंतज़ार करता हूँ कि कब आप सब्सक्राइब करोगे, लेकिन तुम करते ही नहीं हो, भाग जाते हो ऐसे ही देख के। तो कर लिया करो यार सब्सक्राइब भी। चलो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।